सो हे गाइज, कुछ टाइम पहले मैंने वीडियोस बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आपके पास Airpods Pro के क्लोन वर्जन है तो उसके एयरबड्स की बैटरी हम किस तरह से घर पर रिप्लेस कर सकते हैं और उसका बैकअप बढ़ा सकते हैं। उसके बाद एक और हमने वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको एयरपॉड्स के केस की बैटरी रिप्लेस करके दिखाया था। लेकिन उस वीडियोस के बाद जो है बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट किया कि भाई हमारे एयरपॉड्स की जो है बैटरी कम चलती है। तो मैंने सोचा कि कुछ ऐसा एक एक्सपेरिमेंट किया जाए जिसके बाद जो है हम अपने एयरपॉड्स को एक दो दिन तक चार्ज ना भी करें तब भी हमारे एयरबड्स जो है वो चार्ज होते रहे और अपना बैकअप देते रहे। तो आज इस वीडियो में हम कुछ एक ऐसा एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं जो कि पूरे यूट्यूब पर किसी ने नहीं किया होगा। अगर आप लोग के पास भी Airpods Pro के क्लोन वर्जन है और आप चाहते हो इसका बैकअप बढ़ाना या फिर आप लोग चाहते हो कि इसकी कैपेसिटी जो है वो आप इंक्रीज कर पाओ, तो वीडियो को बिना स्किप के एक बार देख लेना। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और अगर आप लोग के एयरबड्स की बैटरी खराब हो गई है तो ऑलरेडी मैंने जो है इस पर वीडियोस बना के रखी है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उसको देख सकते हो। तो चलिए आप वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बता देता हूँ हम इसमें क्या करने वाले हैं जिससे कि हमारा बैटरी का बैकअप जो है अभी बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको क्लियरली एक बात बता दूँ, ये जो है five ninety eight M H वाला है, ठीक है। अगर आप लोग को यहाँ पे दिखे तो यहाँ पे आपको मैं दिखाना चाहता हूँ, आप देख सकते हो five ninety eight M H वाला जो एयरपॉड्स है वो हमारे पास है। मतलब कि इसकी जो मैक्सिमम बैटरी जो है five ninety eight M H की, जो कि मेरे एयरबड्स को जो है दो बार चार्ज कर देती है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसको और चार्ज करूँ, एक दो दिन तक मैं चार्ज ना भी करूँ तब भी मेरे airpods चलते रहे। तो आज कुछ ऐसा करने वाला है, ठीक है। तो वीडियो को बिना स्किप के एक बार अच्छा देख लेना, बहुत ही इंटरेस्टिंग यूजफुल वीडियो होने वाला है। तो अब हमें इस airpods को ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम एयरबड्स को रखते हैं साइड में। अब इस एयरपॉड को हमने खोलने के लिए हमें क्या करना है वो पहले की वीडियोस में बता ही दिया। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे कॉर्नर पे जो है कुछ ऐसी पतली सी चीज़ यहाँ पे फंसा देनी है और यहाँ पे तीन लॉक आते हैं, उसको आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। अगर आपके पास ऐसा कुछ भी नहीं है तो आपके पास अगर ऐसी हेयर क्लिप है, देख लीजिए कुछ इस टाइप की हेयर क्लिप आती है, उसको आप यूज़ कर सकते हो। सिंपली यहाँ पे आप फंसा दोगे, उसके बाद ऐसे ओपन कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ हमें इसमें क्या करना है और किस तरह से हम इसका बैकअप बढ़ाने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो एयरपॉड है वो ओपन हो चुका है। तो चलिए अब यहाँ पे हम देख लेते हैं इसमें क्या है। पहले तो जो है वायरलेस चार्जर की कोयल है, उसके बाद यहाँ पे हमारा चार्जिंग पॉइंट, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा जो है एयरपॉड अभी चल रहा है, ठीक है। इसमें बैटरी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी बैटरी जो है थोड़ी सी फूल गई है। अब उसको आपको मैं निकाल के दिखाने वाला हूँ, पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, तो वीडियो को बिना स्किप के एक बार पूरा देख लेना। अब यहाँ पे जो भी मैं एक्सपेरिमेंट करने वाला हूँ उसको आप ध्यान से करना, क्योंकि अगर आप लोग ने थोड़ी भी मिस्टेक कर दी तो आपका एयरपॉड जो है वो ख़राब हो सकता है, ठीक है। आप लोग देख सकते हो मेरा एयरपॉड जो है अभी वर्किंग कंडीशन में है, इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए अब आगे का प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ मैं क्या करना है इसमें। तो चलिए पहले जो है हम इसकी बैटरी निकाल लेते हैं, तो इसके लिए हमें सब कुछ जो है सारा कुछ खोलना पड़ेगा। तो चलिए मैं खोल के आपको दिखा देता हूँ।
आपको यह जो रिबन है इसको आपको ध्यान से निकालना, ठीक है। यहाँ पे आपको एक ब्लैक कलर का लॉक मिलेगा, उसको आपको खोलना है, उसके बाद इस रिबन को निकाल देना। ये क्या है, आपके एयरपोर्ट की एलईडी लाइट है, ठीक है। ये ही आपका चार्जिंग इंडिकेटर और ये लीड ऑन ऑफ का जो यहाँ पे आपको इंडिकेटर दिखता है वो इसी केबल के थ्रू दिखता है, ठीक है। तो इसको आप ध्यान से इसको निकालना, अगर आप लोगों ने तोड़ दिया तो ये जो है पूरी लाइन आपकी वर्क नहीं करेगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इस सबको आपको ध्यान से रिमूव करना है। अगर आप लोगों ने कुछ भी यहाँ पे छेड़छाड़ कर दी तो आपके airpods ख़राब हो जाएंगे। तो चलिए अब इसको हम निकालते हैं बाहर। अब आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो है बैटरी हमारी फूल चुकी है। अब आप क्लियरली आप यहाँ पे देख सकते हो, देखो जब भी आपकी बैटरी यहाँ पे फूल जाएगी तब बैकअप इसका कम हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो सिंपली जो है प्रेस हो रही है, मतलब ये बैटरी फूल गई है, इसी वजह से हमारा बैकअप नहीं आ रहा है। तो अब यहाँ पे इस बैटरी को हम रिप्लेस करेंगे और दूसरी बैटरीज लगाएंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैंने एक बात सोची है कि मैं एक बैटरी को छोड़कर दो बैटरी लगाऊंगा। अगर इसमें फिट आ जाता है तो मैं यहाँ पे दो बैटरीज लगाने वाला हूँ। इसके लिए मैंने जो है ऑलरेडी यहाँ पे दो बैटरीज का सेट एक बना के रखा है। इसको जो है मैं इसमें इंस्टॉल करने वाला हूँ। अगर इसमें फिट आ जाता है तो दो बैटरीज लगाएंगे, अदरवाइज ये जो ऊपर वाली एक है उसी को लगाएंगे और अपना एयरपोर्ट ठीक कर लेंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इसके साइज़ आप देख सकते हो, क्लियरली आप देख सकते हो ये वाली बैटरी जो है फूल चुकी है और जो दूसरी वाली है वो ठीक ठाक है, तो ये बैकअप भी अच्छा देगी। तो चलिए इसको रिमूव करते हैं, उसके बाद हम नई बैटरी इंस्टॉल करते थे। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा मदरबोर्ड आ चुका है। अब ये जो मदरबोर्ड है इसके साथ साथ हमारा एक जो है चार्जिंग कॉइल लगा हुआ है। अगर वायरलेस चार्जिंग हम इसमें करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। तो इसको हम ऐसे ही रहने देते हैं क्योंकि ये हमें ज़्यादा कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा है, ठीक है। तो हमें सिर्फ ये जो है बैटरी इसको डिसोल्ड करनी है, उसके बाद हमें यहाँ पे दूसरी बैटरीज लगा देनी है। तो चलिए वो भी मैं आपको करके यहाँ पे लाइव दिखा देता हूँ। उसके बाद आप जो है खुद से कर सकते हो, लेकिन आपको एक बात का यहाँ पे हमेशा ध्यान रखना है, आप इस टाइप की कोई भी चीज़ अगर घर पे ओपन करते हो तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी स्किल होनी ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपके पास कोई भी स्किल नहीं है इस टाइप की तो यहाँ पे आप इसको मत करना, क्योंकि आप इस फिर को आप इसको फिर ख़राब कर दोगे, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए मैं इसको निकाल देता हूँ। देखो यहाँ पे हमारी बैटरी जो है डिसोल्ड हो चुकी है। तो इस टाइप की हमारी फुली हुई एक जो बैटरी है उसको हमने निकाल दिया है और यहाँ पे हम, हम जो है दूसरी बैटरीज लगाने वाले। लेकिन इसको पहले मैं देख लेता हूँ, अगर हमारे airpods में फिक्स आ जाएगी तो मैं दोनों को लगाऊंगा, अदरवाइज मैं सिर्फ एक को लगाऊंगा, ठीक है। तो चलिए आप देख लेते हैं हमारे airpods में जो है ये आ जाएगी या नहीं आएगी।
I think यहाँ पे दोनों बैटरीज नहीं आ सकती, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमारे पास एक और सॉल्यूशन है। मेरे पास एक और बैटरी पड़ी है, वो भी मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। अगर वो चल जाती है तो हम उसको भी यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। तो चलिए वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एक छोटी वाली बैटरी जो है यहाँ पे अटैच कर दिया है। वो जो बड़ी बैटरी थी उसको हमने निकाल दिया क्योंकि ये जो है हमारे एयरपोर्ट्स में नहीं आ रही थी, तो इस वजह से जो है यहाँ पे मैंने छोटी बैटरी लगाई और ये हमारी बड़ी बैटरी है जो है सिक्स हंड्रेड एम एच की और ये जो है टू हंड्रेड एम एच की, मतलब कि एट हंड्रेड एम एच की हमारी बैटरीज हो चुके हैं दोनों मिलाकर। अब कुछ लोग कमेंट करेंगे कि भाई इतने छोटी सी बैटरी टू हंड्रेड एम एच की कैसे हो सकती है, तो भाई ये टू हंड्रेड एम एच की है। अब ये जो बैटरी है इसी साइज़ में एक और बैटरी आती है थ्री हंड्रेड एम एच के, ठीक है। तो यहाँ पे साइज़ का कंपैरिजन मत करना, ये जो है टू हंड्रेड एम एच की और ये सिक्स हंड्रेड एम एच की, और ये जो एक जो थी वो five ninety eight M H की थी। तो इसको निकाल के हम इस दो को फिट करने वाले हैं। अगर इसमें चल जाती है तो हम दोनों लगाएंगे, अगर नहीं चलती तो एक सिंगल बैटरी से हम जो है अपना काम चला लेंगे। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे देख देख सकते हो ये जो है हमारी दो बैटरीज भी यहाँ पे फिक्स नहीं आ रही है, ठीक है। तो हमें जो है इसमें सिंगल बैटरी लगानी पड़ेगी। तो चलिए अब उसको भी हम लगा के देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने दो बैटरीज एक्स्ट्रा डालने की कोशिश की, लेकिन इसमें इतनी स्पेस ही नहीं है कि मैं ये दो बैटरीज इसमें लगा सकूँ। इसी वजह से मैंने जो है सिंगल बैटरी यहाँ पे डाली है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो नई वाली बैटरी है और ये जो पुरानी वाली बैटरी है, आप दोनों में डिफरेंस देख सकते हो। ये जो है थोड़ी सी फुली हुई है और ये जो है अच्छी है, ठीक है। तो अब इसका कितना बैकअप आएगा वो मैं आपको थोड़े दिन में बता दूंगा कम्युनिटी पोस्ट में या फिर इंस्टाग्राम पर। तो अगर आप लोग अभी तक फॉलो नहीं कर रहे हो तो आप कर सकते हो, और अगर चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए अब इसको फिर से हम जो है फिक्स करते हैं और उसके बाद जो है हम देखते हैं इसका बैटरी बैकअप कितना आता है, उसके बाद मैं आपको बता दूंगा। तो चलिए अब इसको फिक्स करते हैं। तो इस टाइप से कुछ हमें इसको इंस्टॉल करना है। अब ध्यान से आपको करना है क्योंकि अगर आप लोग यहाँ पे थोड़ी सी भी जल्दबाजी कर दोगे तो कुछ यहाँ पे टूट जाएगा। आप लोग देख सकते हो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखी है जिसमें मैंने जो है चार्जिंग पोर्ट को चेंज करते टाइम अपना पूरा बोर्ड ख़राब कर दिया था, तो वो भी वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए अब इसको हम जो है यहाँ पे डालते हैं। तो कुछ इस टाइप से हमारा जो है यहाँ पे बोर्ड आ चुका है। तो अब यहाँ पे हम स्क्रूज लगा देंगे, उसके बाद हम इसको जो है फिर से रिसोल्ड कर देंगे ताकि हमारा जो है प्रॉपरली वर्क करने लगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं यहाँ पे फिर से स्क्रू डाल देता हूँ।
मैं फिर से आप लोग को बता रहा हूँ, अगर आप लोग ने कभी भी ऐसा कुछ भी काम नहीं किया तो प्लीज़ आप इसको घर पर ओपन मत करना, क्योंकि अगर आप लोग हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ यहाँ पर डैमेज कर ही दोगे, क्योंकि इतने इसमें जो है इतने सेंसिटिव छोटे छोटे पार्ट्स आते हैं, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप लोगों ने इसमें क्या डैमेज कर दिया, फिर आपका एयरपोर्ट जो है चलेगा भी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए इसको हम रख देते हैं अपनी प्रॉपर स्पेस पर। हालांकि मैं जो है वायरलेस चार्जिंग इतनी यूज़ करता नहीं और इसका इतना एक्यूरेट है भी नहीं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टाइम लेता है। चलिए ये तो हमारा हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे हमें जो है ये जो हमारी वायर्स बची हुई है जो कि हमारे एयरबड्स को चार्ज करेगी, उसको हमें फिर से सोल्ड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं जो है इनको सोल्ड करके आपको बाद में दिखाता हूँ हमारा एयरपोर्ट वर्क करता है या नहीं करता। तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो देखिए गाइज यहाँ पे हमने जो है फिर से यहाँ पे अपना सारा कुछ जो था वो यहाँ पे सोल्ड कर दिया है और कुछ इस तरह से हमने अपना एयरपोर्ट जो है फिर से पैक फिक्स कर दिया। अब यहाँ पे हमें देखने वाली बात यह है कि अब जब हम इस बेल्ट को इसमें लगाएंगे तब हमारा एयरपोर्ट चालू होता है या नहीं होता। तो चलिए अब टाइम आ चुका है, हमने जो बैटरी रिप्लेस करी है वो वर्क करती है या नहीं करती। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो एक लॉक आता है, देखो ये जो है यहाँ पे एक लॉक आता है, इसको हमने फिक्स कर देना है, यहाँ पे दबा देना है, ठीक है। तो ये अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो है ब्लिंकिंग यहाँ पे ग्रीन लाइट जो है ऑन हो चुका था, ठीक है। तो चलिए एक बार देखते हैं, देखो जो है हमारा ग्रीन लाइट ऑन हो चुका है, ठीक है। हमने कुछ भी डैमेज नहीं किया, हंड्रेड परसेंट हमारा जो है वर्किंग ही है, ठीक है। हमने सिर्फ इसका बैटरी रिप्लेस किया। देखो यहाँ पे ये जो फुली हुई बैटरी थी उसको निकाल दिया और एक दूसरी जो है दूसरी बैटरी जो है हमने इसके जगह रिप्लेस कर दिया, ठीक है। तो चलिए अब इसको हम प्रॉपरली फिर से फिक्स करते हैं जैसे कि हमारा एयरपोर्ट पहले था, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले जो है इसके अंदर ये वाला जो पोर्शन है उसको हमें यहाँ पे लगा देना है, जिससे कि हमारा प्रॉपर परफेक्ट फिनिशिंग आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कुछ इस टाइप से हमें करना है। अब ये जो सारे फ्लैक्स है इसको हमें बोर्ड की साइड ही रखना है, ठीक है। आपको बीच में कहीं पर भी नहीं रखना। जहाँ पे हमारा मदर बोर्ड है उस टाइप उस साइड पर जो है हमें सारा कुछ यहाँ पे मोल्ड कर देना है। उसके बाद हम इसमें जो है प्रॉपरली इंसर्ट करेंगे ताकि हमारा जो है प्रॉपरली फिक्स आ जाए, ठीक है। तो चलिए अब हम करते हैं। ये जो है हमारा बैक साइड है, तो यहाँ पे सिंपली आपको जो है तो यहाँ पे जो है आपको सिंपली अब इसमें इंसर्ट कर देना है। अब आपको यहाँ पे ध्यान से करना है, ठीक है, क्योंकि ये जो है लोग एक बार फिक्स हो जाएंगे फिर आपको पूरी मेहनत से फिर से खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस टाइप से है। तो हमें सिंपली क्या करना है, यहाँ पे हमें दोनों साइड पे सिंपली प्रेस करना है। इस तरह से जैसे आप प्रेस करोगे तो ये फिक्स हो जाएगा। तो चलिए करते हैं। तो देखो यहाँ पे देखो पूरी तरह से हमारा जो है हंड्रेड परसेंट फिक्स हो चुका है, आप देख सकते हो। अगर यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो है प्रॉपरली फिक्स आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कोई भी प्रॉब्लम नहीं है हमारी डब्बी में, ठीक है। देखो अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा साफ कर देना है क्योंकि हमने इसको ओपन किया तो यहाँ पे थोड़े बहुत आपको निशान देखने को मिलेंगे, लेकिन ऐसे हमारा जो है हंड्रेड परसेंट वर्किंग है, आप देख सकते हो। देखो जैसे मैं लीड ओपन करता हूँ तो यहाँ पे हमारी जो है एलईडी स्टार्ट हो जाती है। तो इस तरह से जो आप अपने एयरपोड्स की बैटरी को रिप्लेस कर सकते हो। हालांकि ऑलरेडी मैंने बता दिया था, इससे पहले मैंने वीडियो बना की बना के रखी थी, लेकिन मैं सोच रहा था कि अगर इसका बैटरी बैकअप हम बढ़ा सके तो किस तरह से बढ़ा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हमारे पास कोई भी ऐसी बैटरी नहीं है जो कि हम इसमें इंसर्ट कर सकते हैं या फिर हम इसका एम एच बढ़ा सकते हैं। हाँ, अगर इसी साइज़ में हमें कोई और बैटरी मिलती है जिसका एम एच एक हज़ार या फिर बारह सौ तेरह सौ एम एच की मिल जाती तो उसको हम यूज़ कर सकते थे। तो इस तरह से जो है हमने अपना एयरपोर्ट की बैटरी रिप्लेस कर। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो और इंटरेस्टिंग लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर कर देना। Thanks for watching guys, see you in the next video.